एकदम बढ़िया टेस्टी ये हमारी मसाले भिंडी खाने के लिए रेडी है। सुबह बच्चों के टिफिन बॉक्स के लिए ये भिंडी एक परफेक्ट ऑप्शन है, क्योंकि ये एकदम कम समय में बन जाती है। इसलिए आप भी ये टेस्टी मसाला भिंडी की recipe ज़रूर ट्राई कर कर देखिए।
अगर आपने Ashvini's Kitchen को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए। आप Ashvini's Kitchen को Facebook, Instagram और Twitter पे भी फॉलो कर सकते हैं।
यहाँ पे ये फ्रेश भिंडी को हमने अच्छे से वॉश करके सूखे कपड़े से पोंछ के लिया है। अब भिंडी की हेड और टेल की बाजू निकालकर बीचों बीच इस तरीके से कट करके लेंगे। आपको अगर पसंद है तो भिंडी को बीच में से एक कट लगा दिया तो भी चलेगा,
लेकिन इस तरीके से भिंडी कट करने से क्या होता है, भिंडी के साथ भिंडी के अंदर का मसाला भी अच्छे से पक जाता है।
ये भिंडी अंदर से बहुत बार ख़राब रहती है, इसलिए भिंडी कट करते टाइम ये चीज़ का आपको ख्याल रखना है और ये भिंडी को अच्छे से चेक करके ही लेना है। अब इस तरीके से हम ये पूरी भिंडी को अच्छे से कट करके लेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं भिंडी हमने अच्छे से कट करके ली है। यहाँ पे मूंगफली को पैन में अच्छे से रोस्ट करके उसकी स्किन निकालकर मिक्सी में दरदरा सा ही पीस लिया है। हमें यहाँ पे ये मूंगफली की एकदम फाइन पाउडर नहीं चाहिए। दो टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून जीरा पाउडर और ये स्वादानुसार नमक डालेंगे। अब इन सभी मसालों को अच्छे से मिक्स करके लेंगे। भिंडी में भरने के लिए हमारा ये मसाला रेडी हो गया है। अब एक एक करके ये सभी भिंडी में हम ये मसाला भर के लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये सभी भिंडी में हमने ये मसाला भर के लिया है और ये जो बचा हुआ मसाला है उसको हम भिंडी के साथ ही पकाएंगे। यहाँ पैन में हमने ऑयल डाल दिया है और ऑयल अच्छे से गर्म भी हो गया है। अब ये गर्म ऑयल में हम ये सभी भिंडी को डाल देंगे। ये बचा हुआ मसाला भी हम ये भिंडी के साथ ऑयल में डाल देंगे। गैस मीडियम फ्लेम पे ही है। अब ये सभी भिंडी मसाले के साथ हम ऑयल में एक पाँच मिनट अच्छे से फ्राई करके लेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं भिंडी हमारी ऑयल में अच्छे से फ्राई हो गई है। अब गैस की फ्लेम लो कर देंगे और ढक्कन रखकर हम ये भिंडी को स्टीम पे ही एक दो मिनट पकने देंगे। दो मिनट हो गए हैं, भिंडी को हम चम्मच से थोड़ा सा हिलाएंगे और वापस ढक्कन रखकर और दो मिनट ये भिंडी को हम पका के लेंगे। ये स्टेज पे भिंडी हमारे अच्छे से पक गई है,
लेकिन ये भिंडी को ऑयल में और दो मिनट अच्छे से फ्राई करके लेंगे,
जिससे ये भिंडी क्रिस्पी बन जाएगी। बीच-बीच में भिंडी को इस तरीके से हिलाएंगे।
आप यहाँ पे देख सकते हैं भिंडी हमारी एकदम क्रिस्पी बन गई है और अच्छे से कुक भी हो गई है। अब गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और ये मसाला भिंडी को बाउल में निकाल लेंगे। एकदम बढ़िया टेस्टी ये हमारी मसाले भिंडी खाने के लिए रेडी है।